हालो नमश्कार प्यारे बच्चों मैं विजय बंसल मैथ लेक्चरार गवर्मेंट सीनर्स केंडी स्कूल चांगपुरा जाक्तर ब्लॉग इस्टिक फत्यवाद से हरा अज हम अपनी मैथ की क्लास के अंदर कुछ सीखेंगे प्यारे बच्चों जो आज हम शुरू करेंगे हमा चैप्टर टैंथ ब्रित उसके बारे में हम शुरू कर वात करेंगे अज ठीक है इसमें सबसे पहले हम इसकी कुछ बेसिक बातों के बारे में जानते हैं ब्रित के बारे में आप काफी कुछ पिछली कक्षाओं के अंदर पड़ चुके हैं काफी बाते आप सीख चुके हैं चेह हैं नुकिलनला और एक बिट के बारे में ठीर है जासे हम जननल एक बिट कीश्ट है आप एक प्रकार दलते हैं और चुंज को जो ँठीखा ठीक है नुकेला सी राय मेолотे को आप एक चाहिता और पैंसल से घुमाते होई इस소냐 से आपके पास एक बनकर ब्रित त्यार हो जाता है ठीक है ब्रित हमारे पास एक 2-dimensional आकरती है ठीक है दो विमावों वाली आकरती है जिसका हम सिर्फ अभास कर सकते हैं हमें real life के अंदर जैसे जानते ही है कि जो two-dimensional आकरती है वो real life के अंदर हमें बहुत कम देखने को मिलती है two dimensional आकरती हो अंदर परचाई हमारे पास एक ऐसा example है ठीक है जो आपके पास हम देख पाते हैं नहीं हम सिर्फ अभास करते हैं किसी भी चीज का बृत हमारे पास किसी भी तल के उपर बना हुआ ठीक है एक ऐसा इस तरह की आकरती को हम बृत कह लेते हैं और यह जो भाग है हमारा यूं कहें हम इसको बृताकार भाग कह लेते हैं इसके लिए कहा भी जाता है कि एक तल पर उन सभी बिंदूओं का समुहूं जो तल के एक स्थिर बिंदू से एक स्थिर दूरी पर स्थित हो एक बृत कहलाता है ठीक है अब इसके अंदर जो हमारा यह स्थिर बिंदू है ठीक है इसको हम बृत का कह अंदर कहते हैं और जो यह विस्तिर्थ दूरी है इसको हम व्रित की तिरजिया कहते है ठीक है यह हमारे पास इसके व्रित के अंदर में रहता है। यह हमारा जो भाग है यह बृत को कहलता है हमारा और बृत के जो प्रित है किसी भी तल को जैसे माल लीजिए हमारा यह तल हो गया इस तल को तीन भागों के अंदर यह बलवाजित करता है ठीक है जिसके में आपका यह भाग है जो हमारे पास यह अभियंतर कहलता है हमारा वही भाग हो गया हमारे पास ब्रित का और यह ब्रित के उपर ला भाग हो गया आपके पास अब जैसे कोई बिंदू अगर यहाँ है तो वह कहलाएगा कि ब्रित के वही भाग के अंदर है अगर कोई बिंदू यहाँ पर है तो वह ब्रित के अभ्यंतर में कहलाएगा अगर को किसी भी दो बिंदुओं को मिलाकर जो रिखा में प्राप्त होती है उसे बृत की जीवा कहा जाता है ठीक है और बृत के के अंदर में से गुजरने वाली मतलब बृत की सबसे बड़ी जीवा बृत के के अंदर में से गुजरने वाली बृत की सबसे बड़ी जीवा या यूं जीवा के मानली जेश बृत्त है हमारे पास एक वृत्त ले एते हैं ठागे ये हमारे पास चाप और है मोई जपाड प्रित की चाप कहला करें इसे चाप है यह को सफच पीच सणत्राफ कहलाइगी है और जो यह चाप है हमारे पास हिसको हम अपनी लगू चाप कहेंं गहें हैं लगू चाप लगू चाप पी कहींगे ठीक है इस तरीके से आपके इस सारी चिजों का वर्णन किया जते हैं आगे हम थोड़ा सा हूर बात करते हैं इसके बारे में यह चाप होगी हमारे पास माली जी आप इन दोनों बिंदों को मिला देते हैं ठीक है तो आपके पास जो यह चायकित रख आप हमारे पास को इसको हम बोलते हैं लगू बृतखंड लगू ब्रीक ऐसा हो आपके पास इषाट माली के ब्रितकर इंदर सेंको मिला इन बंदों को प्यों को ठीक है तो फिर आप इस भाग भान को भी बीच में सामिल कर लें ठीक है तो ये जो सारा भाग है आपके पास ठीक है इस पूरे भाग को हम क्या कहेंगे हमारा त्रीजा खंड कहेंगे आपके ये त्रीजा खंड कहलाएंगे ठीक है ये भी और ये वाला भाग भी आपका त्रीजा खंड कहलाएगा इसको हमारे सेट अवरल आकरती पर बनाहेके ल रखी अगरे बात करें डेकर आपके पास डिया कि जुट पता है कैंधर को मिला दी झावरा वाह बात में हा ये मारे话 पास ब्रिक की त्रिजाओं द्वारा जो ठीक है इनके खंड किये जाएंगे इनको हम त्रिजा खंड कहेंगे क्योंकि यह इस पूरे खंड के मुकाबले छोटा है तो इसको हम लगू त्रिजा खंड कहेंगे और इसको हम दिर के त्रिजा खंड कहेंगे ठीक है हमारे पास clear अभी इनी चीजों पर बेस्ट आपके पास हम एक्सरसाइज टेन पॉइंट परशनावली दस पॉइंट एक के देखिवारे में देखेंगें इसके जो पहल कोश्चंज है इसके अंदर आपको खाली स्थान दिये गए हैं ठीक है हमारे पास खाली स्थान ही भर रहे हैं हमें खाली स सही ब्रित का मताएंगे विल्कुल सही हमने ठीक है हमारे पास कहां स्थित होता है अभे अंतर के अंदर ठीक है ब्रित के अंदर स्थित होता है हमारे पास ब्रित का के अंदर बिंदू और दूसरा देखें इसके अंदर खाली स्थान हमें क्या दे रहा है ठीक है एक बिंद वहिर भाग के अंदर होगा ठीक है जैसे आप देख सकते हैं इसके अंदर हमारे पास बृत यह के अंदर है अंदर की तरफ होगया और त्रीजा से ज्यादा दूरी मालो गर पांच यो छे सैनिमेटर की दूरी पर बिंदू लोगे तो बृत के बाहर की तरह बनेगा हमारे पा बैश होता है जब इसके सीरे एक ब्यास के सीरे हों ठीक है कहने एक चाप हमारे पास बैश होता है जब इसके सीरे ब्यास के सीरे हों में आपके भी यह माल लेते हैं ब्यास हमारे पास ठीक है यह चाप आप ते पास तो इस चाप को क्या कहेंगे हम ठीक है अगर छोटी होती आ अर्द ब्रित कहलाएगा हमारे पास यह clear उसके बाद नेक्स देखेंगे मारे पास पांचों भाग इसके ब्रित खंड एक चाप तथा डैश के बीच का भाग होता है ब्रित खंड मेंजी यह आप किसी छोड़ दी गई है यह हमारे पास हो गया ब्रित खंड चाहे हम इधर वाले छोड लगू की बात करें जाए दिरकी दोनों हैं तो ब्रित खंड ही इन्होंने कहा ब्रित खंड क्या होता है एक चाप माली यह चाप है और किसके बीच का भाग है यह जीवा ठीक है जीवा के बीच का भाग होता है उसके बाद हम बात करते है नेक्स्ट मारे पास अगले खालिस्तान के हमारे ठीक है एक ब्रित जिस तल्ग परस्ती तो उसे कितने भागों में भिवाजित करता है आपको मैंने बताया था एक हमारे पास उसका वही भाग हो गया एक अ उपर हो गया तो उसे कितने भागों में भी आजीत करता है तीन भागों के अंदर क्लियर ठीक है यह मारे पास हमारा पहला कोशन था प्रशनाली 10.1 का खाली स्थान अब हम देखते हैं हमारे पास दूसरा कोशन उसमें क्या करना हमें कैनल लिख कि यह सत्या या सत्या और अपने उत्तर का कार्ण भी दीजी कि आपका जो उत्तर है वो सत्या है या असत्या है ठीक है हमें सत्या और असत्या के बारे में बताना है एक प्रकार से ठीक है प्रशनाली 10.1 के बारे में हम बात कर रहे हैं इसका पहला भाग देखें हमें क्या कह रहे हैं कि अंदर को ब्रित पर किसी बिंदू से मिलाने वाला रेका खंड ब्रित की त्रिजा होती है बिल्कुल सही, सत्य है आपके पास ये सारा कुछ, ठीक है, हमारा सत्य हो जाएगा, नेक्स देखें, इसका दूसरा भाग, उसमें क्या कहा रहे है, एक बृत में समाल नंभाई की परिमित जिवाएं होती है, समाल नंभाई की, माल लीजिए, अगर आपके पास ये बृत है, आप इनको मिलाएं, ये हो गया, ये हो गया, हमारे पास बराबर जिवाएं, इसी के बराबर जिवाएं माल लेते हैं, ये बन की आपके पास बराबर जिवाएं, और ये बन सकती है, हमारे पास बराबर जिवा तो इसे कारण असंख्या ही जिवाई बनेंगी अगला तीसरा भी पॉइंट देखे मारे पास क्या कह रहा है हमें केला एक बृत को तीन ब्राबर चाप बो में पांड दिया जाता है तो प्रतेग भाग दिर्ग चाप कहलाता है जब एक बृत को आपने तीन ब्राबर टुकड कहेंगे नहीं गल्थ ठीक है असत्य इसके अंदर आपके पास कोई भी दिर्गनी यहां और ना ही कोई लगू है इसके अंदर ठीक है नेक्स देखेंगे इसका चोथा आपके पास उसमें क्या कह रहा है हमें कि कहना है ब्रित की एक जिवा जिसकी लंबाई त्रीजा से संगत चाप के बीच का शेत्रफल होता है नहीं संगत चाप और जीवा के बीच का जो शेत्रफल है ठीक है शेत्र हम कहीं है वो हमारा ब्रित खंड कहलाता है ठीक है यह त्रीजा खंड जो होता है हमारे पास त्रीजाओं और आपका चाप उनके बीच का जो भाग है वो हमा संतल आकरती है बिल्कुल सही two dimensional आकरती है हमारे पास यह हमारा points क्या हो गया बिल्कुल यह सही है सत्य है ठीक है आगे देखेंगे हमारे पास नेक्स्ट कोशन्स ठीक है प्रशनावली दस प्रइमें दीए गए हैं हम उन परिम्य को करेंगे और साथ में प्रशनावली के स्वा परमें 10.1 के अंदर हमें देखें क्या दे रहा है क्या लिख रहा है क्या लिख रहा है क्या ब्रित की ब्राबर जिवाएं के अंदर पर ब्राबर कौन अंतरीत करती है जो ब्राबर जिवाएं ब्रित की वो ब्राबर कौन अंतरीत करेंगी आपके पास यह हमें एक ब्रित हो ग है CD, हमें यह चीज दी गई है आपको ऑन राभर अंतृत कोण करेंगे? मतलर मितें करना है कोण नमबर 1 अरा बरहल में कोण नमबर 2 ठीक है? इसका दिया है देखे हमारे पास क्या चीज है? इसका दिया है दिया है क्या रहे है? एक ब्रित जिसका के अंदर ओ है ठीक है और एबी वराबर में सीडी इचीज हो जाएगा और सीद्ध क्या करना हमें इसके अंदर कौन एक वराबर में कौन दो परमान देखेंगे हम यह मारे पास ओ के अंदर हो गया तो हम तिरबुज लेंगे तिरबुज और तिरबुज अबे तिरबुज देखें आपके पास औ एबराबर में ब्रबर में ओ क्योंकि यह यह आये आपकी ठीक है यह यह आये आपकी आपकी पास हैं और एब चलिबराबर में CD यह आपको दिया हुआ इनों नहीं तो इसका मतलब क्या हुआ हमारे पास ठीक है हमारी जो तिर्बुझ है तिर्बुझ AOB वो सर्वांग्सम होगी आपके पास सीओ के साथ तिर्बुझ उस चीज के कारण हमारे पास क्या हो जाएंगे यह पूज है इंदर पर कोण अंतरीत करती है अब इसी के साथ हमें परिमे 10.2 देखें एक्सरसाइज में बिल्कुल सेम यही चीजे करनी है हमें लेकिन हम यहाँ पर क्योंकि इसको इतना साफ नहीं करेंगे हम देखेंगे इसी चीज के उपर हम कैसे आगे कोश्चन को बढ़ाएंगे आगे देखें परिमे 10.2 ठीक है उसमें क के पास कहा है सिर्फ दिया हुआ का कंसेट चीज हें आपको बराबर मेंira कोन एक नमबर को दिया गया है हमें बराबर में साफ दिया है फैसिरhta करना में वहाँ छिछ हैए जभाह। तो हमारा जो नियम है ठीक है उस नियम के अंदर दो बुजाएं और एक कौन है तो S A S नियम लग जाएगा और CPCD से हम क्या कर सकते हैं हमारे पास AB बराबर में CD हम इसको लिखेंगे ठीक है कि हमारे पास उनकी संगत बुजाएं वो आपस में बराबर हैं ठीक है सरवांग सम्तिर बुजों के संगत-बाबर होते हैं यह हमारा CPBCD का मतलब है CPCD मतलब क्रॉस्ट बुज़ांति प्ल के संगत-बाब संगत-बाब आपके कौन भी हो सकते हैं बुजाएं भी हो सकते हैं क्योंकि 3 का हम in use करते हैं और 3 बाकी बचिंग है तीन कौन और तीन बुजाएं होती हैं उनके युगमंते हैं हमारे पास तो छे में से तीन की सहता से हम प्रूफ करते हैं बाकी जो तीन बचे हम उनको लिख सकते हैं ठीक कर दोने के साथ यहाय के इसके साथ ही हमारे पास क्या करते हैं हम परशनावली के सवल भीएंगों को दिखें आपके आफ के स्वाल देखें आपके आप पास पर Sonja mgd वराबर हो मीज आपको ये चिज़ पता है कि दो व्रित सरवांगसम होंगे अय दी उंकी त classical ब्राबर है तो सीध करना हमें 2 व्रितों की खीष वप्र जिवाएं की व्री तो की ब्राबर को कोण अंत्रित करेंगी मतलब कौण 1 व्राबर में कौण 2 ने No सीद्थ करना होगा यह ओ हो गया तो इसको मैं O' माल लेते हूं यहन पर आपके पास दिया में क्या चेंजरूंस हो जाएगी यहन पर आमारे पास 1 बृत की जग़ा 2 बृत हो जाएएगे 2 बृत जिसके एक एंदर O वै O डैश है और आपको दिया में क्या आ गया AB राबर CD यह जिवाइम राबर दी गई है सिद करना कौन एक राबर में कौन दो आपके पास ठीक है यह चीज आपको सिद करनी है तब उसी चीज का यूज करते हुए हमने वही सेम जैसे उसके अंदर किया वैसा सेम हम यहाँ पर कर रहे है हमने वही तिर बुझे A O B और C O D ली बैस यहाँ पर आपके पास O डैश हो जाएगा ठीक है O डैश C O डैश D आजाएगा और यहाँ पर आपके पास अकेले त्रिजायना लिखकर हम इनको लिखेंगे सर्वांग्सम बृतों की त्रिजायन ठीक है यहाँ पर थोड़ा सा कंसेप्ट आपका चेंज लिखा जाएगा ठीक है क्योंकि आपके पास सर्वांग्सम पूरा लिखना है सर्वांग्सम लिख दें आप सिंबल भी मना देते हैं तब भी कोई दिकने सर्वांग्सम बृतों की त्रिजायन ठीक है हमारे पास यह बन जाएगा सर्वांग्सम बृतों की त्रिजायन अपस में बराबर होती है क्योंकि ठीक है दो बृत अगर सर्वांग्सम है तो उनक कुछ चीज के करना अब हमारे पास क्या हो जाएगा यहां पर अगर हम देखें आपके पास इसलिए तिर्बुज एओ भी सर्वांगसं तिर्बुज सी ओडी हो जाएगा और नियम लगेगा एस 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 भुजा भुजा नियम इसलिए आप सीपी सीडी से हम कुछ भी राबर लिख सकते हैं सर्वांगसं तिर्बुजो के संगत भाग ठीक है कोन दो जो में सिद्ध करना था एसे ही हम इसका नेक्स्ट भाग दिखते हैं हमारे पास दूसरा प्रकॉशन के नसिद्ध कीजिए यदि सर्वांगसं भृतों की जिवाईं उनके कैंद्रों पर ब्राबर कौन अंत्रित करती हैं मिस दो भृत है जो सापस में सर्वांगसं है और हमें दिया गया है कि कौन एक ब्राबर कौन दो ठीक है ये चीज़ आपको दी गई है इन्हों ने हमारे पास है दो ब्रित जिसके के अंदर ओ तथा ओ डैश है ठीक है अब उसी चीज़ की कौर्डिंग हमें देखना है कि क्या करना होगा और सिद्ध क्या करना इसके अंदर अगर कोन ब्राबर है तो जिवाएं आपस में ब्राबर होंगी देखिए आपके प पर थी ब्राबर ठीक है यहां प knights 10.1 के अंदर पहले कोशन में आपके पास क्या था दो ब्रतों पर थी दसप्र Corn चीज रहा क्योंकि वराबर स्रवाझसंवनtechneto की जिवाय है और क्म कौन eerste रबर में कौन दो क्योंकि इसलिए इसलिए हम इन्दोनोंगों को मैं सिर्मागिस को ठीक है यहां ख्याल लखेंगे आप ओ डैश जुरू लिखना है हमें ठीक है अगर बाइचांद हम इस टेक के साथ आपका ना लिखा गया हो पहले फ़ले कोशन के अंदर तो उसको जुरू लिखेंगे क्योंकि हम यहां पर ओ नी ओ डैश की पर बात कर रहें दूसरे ब्रित पर एक ब्रित पर नहीं है यह बात तो यह नियम कौन सा लगा इसके अंदर बुजा कौन बुजा नियम तो अब उस चीज के अधार पर हमारे पास हम कुछी ब्राबर लिशेते हैं संगत भाग हो जाएंगे मारे पास ठीक है उस चीज के कारणी है मारे पास क्या होगी दोनों की दोनों चीजे ब्राबर होगी के लिए अब इसी चीज़ का यूज करते हुए हम देखेंगे हमारे पास आगे हमारा परिमे 10.3 थीक है फरिमे 10.3 में क्या कह रहें आपको यह परिमे 10.3 में आप देखें यह हमारे पास हमारे स्लेवर्श के अंदर तिने इंपोर्डन नहीं है ठिक है इनके प्रूफ है कहना एक बृत के एक केंदर से एक जिवा पर डाला गया लंब जिवा को सम्द्रिभाजित करता है के पास एक बीट ए कि आ देंद़ करता है ये जिवा पर डाला गया है लम इसके इस पर हम ने यहासे लम डाल दिया माल लीजिय ओ-m करता है जिवा को दो बड़ाप्र भागो के अंदर बांडता है हमें यह चीसिंत करने हैं के अंदर अब हम क्या करेंगे इसके अंतर देखिए सबसे पहले तो इसका दिया है लिख लेते हैं दिया है एक ब्रित जिसका कैंदर ओ है जिवा एबी ओम लंब एबी हमें क्या करना है सिद करना है क्या सिद करना है में एम ब्राबर में एम बी रचना में अपने क्या किया ओए वे ओबी को मिला ए ठीक है यह मिला दिया अब इसी चीज़ के ओपर बेस्ट हमारे पास कोशन देखेंगे इसमें क्या करेंगे हम आगे परमान के अंदर हमने इनको रचना के अंदर मिला दिया तो हम इन तिर्भुजों को ले लेंगे तिर्भुज एम ओ वै तिर्भुज बी एम ओ में ओàn अम ब्राबर में ओ रही है दुनों के अंदर ही आळे हमारे पास यह हमारी उब्हनिस्ट बुजा होगी से लिख लें कोमान लिख लें ठीक है उससे कोई परक में पड़ता आपके पास ठीक है वह एक यह बात है और दूसरा नंबर एक ब्राबर में कौन नंबर 2 को नमबर 1 वराबर में कौन नंबर 2 यह 90 डिगरी का यह आपको दिया हुआ था अब दोनों त्रिपुजे आपकी क्या होगी AMO सरवांगसं तिर्बुज BMO 90 degree का कौन है उसके सामने की बुजा करन है ठीक है और एक दूसरा तीसरी बुजा है मारे पास मला RHS नियम लगा इसके अंदर ठीक है RHS नियम समकौन करन और बुजा नियम ठीक है अब हमारे पास उस चीज़ के कारणी है दोनों तिर्बुज़ सरवांगसं होगी तो हम CPCD से कुछ भी राबर ली सकते हैं सरवांगसं तिर्बुजो के संगत भाग आपके पास यहां से देखें अगर हम ठीक है पहले दो मिंदों से इसके बाद देखते हैं हमारे पास हमारी नेक्स परिमे परिमे 10.4 जो परिमे हमारे पास परिमे 10.3 का ही विपरित है विलोम है इसमें क्या कहा रहा है देखें आप पड़ें के ना एक बृत के के अंदर से एक जिवा को समद्रिभाजित करने के लिए खीची गई रेखा जिवा पर लंब होती है मेंज इसमें क्या दिया गया अपको हमें कह रहा है गिरित एख पर केंदर ओ है जी वा एबी और उसका मध्य बिंदु है M am ab का software को इक मतलब इस प्रकार से कहलें कि अब रपर में mb आपको यह क्या रहा है कि कि जो हमने इस मद्यमिंदु को मिलाने वाली रेखा के अंदर को मिलाई है यह इस पर समकॉन डालती है हमें यह प्रूफ करना है मीज कौन एक ब्राबर में कौन दो ब्राबर में 90 डिग्री यह चीज़ सिद करनी है हमें रचना के अंदर हम उसी को लेकर चलेंगे उसी तरिक से मिलाएंगे हमारे पास ठीक है क्योंकि दो चीज़ें के अंदर सेम होगी आपके पास OM कॉमन हो बहुन है और OA ब्राबर में OB दोनों के अंदर जाए यह भी हमारे पास सेम रहेगी ठीक है और इस तीसरी रिए हमें आपस में ब्राबर होगी तो त्रिभुजें आपकी क्या होगी सरवांगसम होगी और नियम कौन सा लगा इसके अंदर भुजा भुजा नियम लगा इसके अंदर अब हम कुछी ब्राबर लिख सकते हैं कि अब क्योंकि कौन एक प्लस कौन दो ब्राबर में एक सोफी डिगरी के क्यों है क्योंकि यह दोन्नों कोन आपके पास एक सर लेखा पर बने हुए है इसे हम कहते हैं रैखी क्यूगम थिक है나 आपको याद होगा है ok के इसके के बारे में पढ़ा है ठिक है पिछली कक्षा में भी रखे के इसके बारे में काफी पड़ चुके है और 치क्स चयपर गयं हम सीन बीषका बारे में काफी बाते OUT concept ठीक है इसके बाद देखते हैं हम हमारा next परिमे परिमे 10.5 ठीक है उसको हम किस प्रकार से देखेंगे करने तीन दिये हुए असरेक बिंदूओं से होकर जाने वाला एक और केवल एक ही बृत होगा ठीक है इसके बारे में यह हमें सिद्ध करने की जूतनी है इसके बारे में स्थिंपल जनल को लिख सकते हैं ! ठीक है कि हमारे पास अगर तीन अःस है क्विन्दू है उन से आपके पास एक ही बृत खिचा जाएगा हम क्या करेंगे इससे हम रचना की रचना की त्रह आ शार्या की तरह ही आपके पास पॉइंट लिक आंगे सारे के सारे आपको तीन बिंदू A, B, C दिये गए हैं A, B, B, C और C, A को मिलाया गया ठीक है इनमें किसी भी दो बृत्तों को ठीक है हम इस बृत्त त्रिबुज बन गी है मारे पास त्रिबुज A, B, C बन त्यार है इनमें हम किसी भी दो बुजाओं का लमसंद राजा खिचेंगे ठीक है जहां पर वो मिलेगा वो बृत्त का के अंदर कहलाएगा ओ, B, C, C, त्रिजामान का हम एक बृत्त खिचेंगे जो इन तीनों बृत्तों से होकर गुजरेगा ठीक है यह हमारे पास इस त्रिबुज का परी बृत्त कहलाएगा आनते हैं सिर्फ तीन आसर एक बिंदू से होकर स आसकता है ठीक है इसी चीज़ पर बेस्ट आपके पास उधारन नंबर वन दिया गया है सेम इसी कंसेट के उपर एक बृत्त का चाप ठीक है यह मारे पास परिमिया हमारा 10.5 था अब इसी पर हमारे पास उधारन नंबर एक हमारे पास डिपेंड करता है सेम इसी कंसेप्ट के ओपर एक बृत का चाप दिया हुआ है इस चाप को बृत को पुरा कीजिए मिज आपको बृत दिया गया जैसे माल लेते हैं यह हम क्या करेंगे उस पर तीन बिंदू लेंगे अ ठीक है और जहां पर वो बृत आपस में बिंदू के दोनों लंसम द्राजग कटेंगे हमारे पास वो बृत का के अंदर के लाएगा ओए को बृत की त्रिजा मानकर हम बृत खीचेंगे जो आपके पास इन तीनों बिंदूं से गुजरता हुआ आपको एक पूरन बृत दे है हमारे आज के लेक्चर के अंदर आप इन सभी को करके देखेंगे कोई किसी प्रकार की इनके रिगार्डिंग कोई प्रॉडम हो ठीक है तो आप मुझे कमेंड बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और मेरे चैन हैं स्ट्डियो फ्र देखेंगे और मेरे चैना ओर प्रॉडम हैंस